स्वागत है दोस्तों हमारे इस चैनल पर आज हम इस नए वीडियो में बात करेंगे मच अवेटेड दिल्ली अम्रिस सरक्टरा एक्सप्रेस्वे के बारे में दिसंबर दोजार चौबिस तक ऐसी करमात करने जा रहा है कि दिल्ली से सुबह चलकर भक्तगर्ण शाम तक माता वैसुर देवी के दर्सन कर लेंगे दिल्ली कटरा एक्सप्रेस्वे पूरा होने के बाद दोनों शहरों की बीच की दूरी गटकर 8 घंटे कम हो जाएगी तो आज़े दोस्तों देखते हैं तो आपको मिले का लेटेस्ट अपडेट भी दोस्तों वीडियो अच्छ लगए तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों शायर कमेंट नहीं किया है तो जलदी से स्बस्क्राइब करें धरसल दिल्ली कटरा एक्सप्रेस्वे के हरियाना में हो रही निर्मान देखकर मणही में एक अला उक्सा जगरा है इस एकस्प्रेसॲे का जादतर हिस्चा हरियान में ही बन रहा है करیब 670 किलो मेटर का यह एकस्प्रेस लेकिन भविस्षे में इसे 8 लें तक बढ़ाया जा सकता है यह दिल्ली के पास हर्याणा के जजजर जिले से सुरू होगा और कट्रा में खत्म होगा एस्प्रेसवे दिल्ली से अम्रिसर होते हुए कट्रा तक जाएगा इस एस्प्रेसवे पर सफर करने का एक अलग ही अनुभाव रहने वाला है हर्याणा में बन रहा पहले और दूसरे चरण का काम काफी तेजी से चल रहा है इस expressway के पहले चरण में 397 किलोमेटर का green field expressway बनाया जा रहा है जो दिल्ले से लुदियाना और गुर्दासपूर के बीच में बनाया जाएगा इसके अलावा 99 किलोमेटर का एक connecting road नाकोदर से अम्रेसर की बीच बनाया जाएगा रोड की चोड़ाई करीब 90 मीटर की है और इसे बनाने में करीब 35,000 करोड रुपे का बजट का अनुमान लगाए गया है इस एकस्प्रेसवे के दूसरे चड़ा के तहट गुर्दासपूर से पठानकोट और फिर जम्मू से कट्रा तक एकस्प्रेसवे का निर्मान किया जाएगा इसके अलावा 12,5 किलोमेटर का एक link road पठानकोट से गोविंसर तक बनाया जाएगा इसके अलावा पंजाब के पटियाला, संग्रूर, लुधियाना, जलंधर, कपूर्थला, तरंतारन, अमरिस्थर और गुर्दासपूर जिले तक जाने के लिए भी link road बनाया जाएगा इससे specific का निर्मार पूरा होने के बाद दिल्ली से वैसोव देवी पहुँचना काफी असान हो जाएगा इसका निर्मार पूरा होने के बाद दोनों शहरों की बीच की दूरी मौजूदा 730 किलोमेटर से घटकर 590 किलोमेटर रह जाएगी इतना ही नहीं दिल्ली से कट्रा तक जाने में अभी लगने वाला 14 घंटे का सफर घटकर महट 6 घंटे रह जाएगा यानि दोनों शहरों की बीच ट्रेवल टाइम करीब 8 घंटे कम हो जाएगा इसका मतलब हुआ कि अगर दिल्ली से सुब़ 6 बजे कट्रा के लिए निकलते हैं तो दोपहर 12 से 1 बजे तक कट्रा पहुँच जाएगे फिर 2 बजे भी फैसरो माता दरबार की चड़ाई शुरू करते हैं तो रात 9 बजे तक आप दरबार में पहुँच सकते हैं इसी तरह दिल्ली से चंडीगड तक जाने वक्तों को महज 2 घंटे खर्च करने पड़ेंगे अभी दिल्ली से चंडीगड पहुँचने में करी 6 घंटे का समय लगता है नया अस्प्रेस्वे पूरा होने के बाद दोनों शहरों की बीच की दूरी 20 किलोमेटर कम हो जाएगी जबकि सफर में लगने वाला समय महज एक तिहाई रह जाएगा इसकी वज़ाई ये है कि दिल्ली कट्रा एस्प्रेस्वे पर गाड़ियों की अधिकतम स्पीड 120 किलोमेटर प्रती घंटे हो सकती है वहीं दिल्ली कट्रा एस्प्रेस्वे के जरिये महज 4 घंटे में ही अमरिसर पहुँचा जा सकता है अगर किसी को अमरिसर जाकर सुवन मंदिर में मत्था टेकना है तो सुबध दिल्ली से चलकर शाम तक वापस भी आ सकता है अभी दिल्ली से अमरिसर तक पहुँचने में साथ घंटे से जादा का समय लगता है दोनों शेहरों की बीच की दूरी 450 किलिमेटर है नया स्पेसियो बनने के बाद ये दूरी खटकर 350 किलिमेटर तक पहुच जाएगी दोस्तों में है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लेज को लाइक करें तो तो साथ शेयर और कमेंट करना ना बोले और अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं नेक्ट वीडियो नेक्ट अपडेट तब तक के लिए थैंक यू जैहन